नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे रामधारी सिंह दिनकर की कविता कुरुक्षेत्र, व्याख्या भाग चार। कुरुक्षेत्र कविता के माध्यम से महाभारत युद्ध के कारणों को जानने का प्रयास किया जा रहा है और ये प्रयास कौन कर रहा है? भीष्म पितामह और युधिष्ठिर, और उन्हीं की आपसी वार्तालाप को इस कविता में दिखाया गया है। तो आइए जानते हैं कि भीष्म पितामह युधिष्ठिर को क्या समझाते हैं। था रह गया हलाहल का यदि कोई रूप अधूरा। यहाँ पर भीष्म पितामह युधिष्ठिर को संबोधित करते हुए कहते हैं कि हलाहल अर्थात विष, विष का कोई रूप अधूरा अगर रह गया था, अर्थात किसी के मन में जहर की अगर कोई कमी रह गई थी तो वो किसने पूरी की? किया युधिष्ठिर उसे तुम्हारे राजसूय ने पूरा। तुमने जो राजसूय यज्ञ किया था उस यज्ञ ने उस जहर को और ज़्यादा बढ़ा दिया जो लोगों के मन में पहले से ही था। उसे बढ़ाने का कार्य किसने किया? राजसूय यज्ञ ने। राजसूय यज्ञ यानी एक राजा अपने एक छत्र राज्य को स्थापित करने के लिए ये यज्ञ करता है, और वो तुमने जो कृष्ण की सहमति से यज्ञ किया उस यज्ञ ने लोगों के मन में जहर को और बढ़ा दिया। अर्थात जो तुम्हारे शत्रु थे उनके मन में तुम्हारे प्रति जो ईर्ष्या और क्रोध की अग्नि थी वो और ज़्यादा भड़क उठी। किसके कारण? राजसूय यज्ञ के कारण। इच्छा नर की ओर और फल देती उसे नियति है। कि नर यानी मानव मन की इच्छा तो कुछ और होती है, लेकिन फल उसे जो नियति है, नियति यानी जो भाग्य है, वो कुछ और ही फल का निर्धारण करता है। अर्थात जो कार्य हम अपनी इच्छा से अच्छे फल की प्राप्ति के लिए करते हैं, हो सकता है हमारे भाग्य में उस फल के लिए या उस कार्य के लिए कुछ और ही फल निश्चित हो। फलता विष पीयूष वृक्ष में अकथ प्रकृति की गति है। पीयूष यानी अमृत, अमृत के वृक्ष पर, अमृत देने वाले वृक्ष पर भी कभी-कभी विष यानी विषैला फल लग जाता है। अर्थात यहाँ क्या बताना चाहते हैं कि अकथ, अकथ यानी कहा नहीं जा सकता, अकथनीय या जिसका वर्णन नहीं किया जा सकता, कहा नहीं जा सकता, ऐसी इस प्रकृति की गति है। ऐसा इस प्रकृति में इसका संचालन है कि हम सोचते तो कुछ हैं लेकिन उसका जो भाव है या उसका जो परिणाम है वो कुछ अलग होता है। अर्थात इस प्रकृति का, इस नियति की गति क्या है ये कहा नहीं जा सकता, या नियति ने हमारे भाग्य में क्या निर्धारित किया है इसका वर्णन पहले से नहीं किया जा सकता। जो पांडवों ने राजसूय यज्ञ किया था वो तो कल्याण के भाव से किया था कि राजसूय यज्ञ सब लोगों का कल्याण करेगा, ऐसे विचार रखकर किया था। लेकिन जो विपक्षी राजा थे उन्होंने इसका विपरीत अर्थ ले लिया और युद्ध की तैयारी प्रारंभ कर दी। उन्होंने इसका क्या फल, क्या इसका तात्पर्य समझा कि जो युधिष्ठिर है वो अपने आप को सर्वोपरि या सर्वशक्तिशाली सिद्ध करना चाहता है। इसीलिए जो विपक्षी राजा थे उन्होंने युद्ध की तैयारियाँ प्रारंभ कर दी। आगे वो क्या कहते हैं, तुम्हें बना सम्राट देश का राजसूय के द्वारा केशव ने था ऐक्य सृजन का उचित उपाय विचारा। यहाँ पर कहते हैं कि तुम्हें सम्राट बनाया, देश का राजा बनाया, और राजा भी कैसे बनाना चाहते थे, राजसूय यज्ञ के द्वारा वो तुम्हें राजा बनाना चाहते थे। कैसा राजा? जो ऐक्य सृजन, ऐक्य सृजन यानी एकता का निर्माण करे, ऐक्य यानी एकता, एकता का जो भाव है उसका सृजन करने वाला, उसके भाव को निर्मित करने वाला तुम्हें राजा बनाना चाहते थे। कौन? केशव। केशव कौन है? कृष्ण। कि तुम्हें एक ऐसा सम्राट बनाना चाहते थे राजसूय यज्ञ के द्वारा जो एकता के विचार का सृजन करे। संपूर्ण सृष्टि पर एक छत्र राज्य होगा तो भाव भी एक जैसे ही प्रचारित और प्रसारित होंगे। और वो कैसा राज्य? न्याय वाला राज्य, अर्थात कुछ उचित विचार करके ही केशव या कृष्ण ने तुम्हें राजसूय यज्ञ का सुझाव दिया था, क्योंकि वो इस यज्ञ के माध्यम से तुम्हें एक सम्राट बनाना चाहते थे। और कैसा सम्राट? जो एकता के भाईचारे के संदेश के साथ अपना राज्य स्थापित करे। और शायद ये जो उपाय उन्होंने विचारा था, जो उपाय सोचा था एकता स्थापित करने का, वो उचित भी था। अर्थात उचित उपाय विचारा कि उन्होंने तो ये विचार विचार करके ये उपाय ढूंढा था कि इससे देश में एकता का भाव होगा। क्योंकि कृष्ण ने ये सोचा था कि अगर एक राजा प्रभावशाली होगा तो देश के जो छिन्न भिन्न करने की जो विरोधी नीतियाँ थी वो समाप्त हो जाएंगी और देश एकता के साथ आगे बढ़ेगा या एकता का सृजन होगा। लेकिन उस युद्ध का परिणाम सो परिणाम और कुछ निकला, भड़की आग भुवन में, द्वेष अंकुरित हुआ पराजित राजाओं के मन में। कि यहाँ पर क्या बताना चाहते हैं कि उस राजसूय यज्ञ का, उस यज्ञ का परिणाम वैसा नहीं हुआ जैसा सोचा था, परिणाम उसके विपरीत निकला। यानी सोचा तो एकता के भाव का प्रचार करने का था, लेकिन यहाँ परिणाम क्या निकला कि भड़की आग भुवन में, भुवन यानी संसार में आग भड़क गई। किसकी? द्वेष की। द्वेष यानी वैर या विरोध के भाव को, भाव अंकुरित अंकुरित हुआ किसके मन में? जो पराजित यानी जो हारे हुए राजा थे, पराजित हो गए थे, उनके मन में वैर विरोध की जो अग्नि है वो अंकुरित हो, हो उठी। किसके प्रति? युधिष्ठिर के प्रति। तो उन पराजित राजाओं के मन में कि जो पराजित थे, जो हारे हुए थे, उन राजाओं के मन में उस राजसूय यज्ञ के कारण और भी ज़्यादा वैर का या विरोध का भाव अंकुरित हो गया, यानी उनके मन में ये भाव और ज़्यादा बढ़ गया।
आगे वो क्या कहते हैं कि समझ न पाए थे, पाए वे केशव के, केशव यानी कृष्ण, कृष्ण के सदुद्देश्य, यानी सदुद्देश्य अर्थात अच्छा जो उद्देश्य था, अच्छा उद्देश्य, उसे वो उद्देश्य कैसा था? निश्चल यानी छल से रहित, छल से रहित जो उनका विचार था, जो उद्देश्य था, वो छल से रहित कैसे था? क्योंकि कृष्ण ये चाहते थे कि चारों ओर शांति का वातावरण बना रहे, लेकिन जो विरोधी राजा थे उन्होंने देखा मात्र किसको? इंद्रप्रस्थ के बल को। जो विरोधी राजा थे उन्होंने उस उद्देश्य को नहीं देखा, जो अच्छी भावनाओं का उद्देश्य था उसे नहीं देखा, बल्कि उन्होंने केवल इंद्रप्रस्थ के बढ़ते हुए बल को देखा। उन्हें लगा कि इंद्रप्रस्थ तो इस यज्ञ से और ज़्यादा शक्तिशाली हो जाएगा और हम इन्हीं के अधीन रह जाएंगे। इसी के कारण उनमें जो विरोध की अग्नि थी वो और ज़्यादा भड़क उठी, यानी मन में जो द्वेष के भाव थे वो और ज़्यादा बढ़ गए। उन्होंने उस राजसूय यज्ञ के पीछे छुपे हुए उद्देश्य को नहीं समझा, बल्कि उन्हें लगा कि जो इंद्रप्रस्थ है, जिसके राजा कौन है, जिसके राजा युधिष्ठिर हैं, वो अपना बल बढ़ाने के लिए, अपनी शक्ति बढ़ाने के लिए इस यज्ञ का उन्होंने आयोजन करवाया है। इसी के कारण जो अन्य राजा थे उनके मन में विरोध का भाव और ज़्यादा बढ़ गया। तो इस प्रकार भीष्म पितामह अपने विचारों से बताना चाहते हैं कि युधिष्ठिर को पश्चाताप करने की ज़रूरत नहीं है। इसके पीछे और अनेक कारण थे जिनके कारण महाभारत का विनाशकारी युद्ध हुआ। उम्मीद करती हूँ कि ये व्याख्या आप बहुत अच्छे से समझ पा रहे हो। अगर ऐसा है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।